जय हिंद दोस्तों, मैं ऋतिक राज स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel form FILLUP की NOLEDGE में। दोस्तों, काफ़ी दिनों से क्या है ना कि बिहार पुलिस की वैकेंसी के लेकर नोटिफिकेशन कब आएँगे, कितनी पोस्ट पे पहली बार नोटिफिकेशन आएँगे, ऐसे में बहुत से चीज़ वायरल हो रहे हैं। मतलब कभी मतलब हर पाँच दिन, हर दसवें दिन पे, हर हफ्ते में अखबार में कुछ ना कुछ बिहार पुलिस को लेकर नया निकलता है कि कभी बासठ हज़ार बहाली होंगे, कभी पचहत्तर हज़ार बहाली होंगे, कभी अड़सठ हज़ार बहाली होंगे। आखिर जो है ये मतलब बिहार पुलिस का नोटिफिकेशन आएगा कब और बहाली सच्चाई क्या है, मतलब ऐसे क्या कब कैसे और कितनी बहाली आएगी फर्स्ट फेज में। देखिए, अखबार में एक चीज आया था, अभी आया है, आज ही आया है कि बिहार पुलिस में सृजित पचहत्तर हजार पाँच सौ चालीस पदों में से अड़सठ हजार तीन सौ साठ पदों पर होगी सीधी बहाली। यही था आज का नोटिफिकेशन जो कि नोटिस में आया था। बिहार में प्रति लाख स्वीकृति पद बढ़कर एक सौ तिरासी दशमलव छह पाँच का छह पाँच कार्यरत बल छियासी दशमलव एक दो हो गई है। सूबे में बढ़ती जनसंख्या और डायल एक सौ बारह की आवश्यकता को देखते हुए गृह विभाग ने बिहार पुलिस के लिए पचहत्तर हजार पाँच सौ चालीस पदों के सृजन करने का करने से सड़सठ हजार तीन सौ सड़सठ सीधी नियुक्ति किए जाएँगे, जबकि इकहत्तर सौ तिरासी अन्य पदों पर नियुक्ति के माध्यम से तैनाती होगी। बिहार पुलिस की एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार ने बताया कि प्रशिक्षण तथा अन्य आधारभूत आवश्यकता की उपलब्ध के आधार पर सीधी नियुक्ति की प्रक्रिया चरणबद्ध तरीके से की जाएगी। देखिए, यहीं पे जो है ना, यहीं समझने वाली बात है। जितेंद्र सिंह गंगवार ने बताया, देखिए यहाँ पे पढ़िए, जितेंद्र सिंह गंगवार ने बताया कि प्रशिक्षण तथा अन्य आधारभूत आवश्यकताओं के उपलब्ध का उपलब्धता के आधार पर सीधी नियुक्ति की प्रक्रिया चरणबद्ध तरीके से की जाएगी। अब इसके कहने का मतलब ये है कि जैसे क्या है ना कि प्रशिक्षण का मतलब होता है ट्रेनिंग। जितना बिहार पुलिस में ट्रेनिंग कराने का क्षमता रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपका बहाली लिया जाएगा। तो इससे तो साफ अर्थ होता है कि जैसे देखिए, मान लीजिए कि एक बार में बिहार पुलिस का अगर दस हजार वैकेंसी आता है तो जब तक वो दस हजार वैकेंसी क्लियर नहीं होगा तब तक दूसरा वैकेंसी नहीं आएगा। यानी कि अगर पूरा हम मोटा मोटी समझे तो पचहत्तर हजार वैकेंसी है, क्योंकि देखिए लगभग अभी से तीन चार साल पहले, तीन साल पहले जो वैकेंसी आया था वो ग्यारह हजार आठ सौ करके आया था। यानी कि बारह हजार से ज्यादा बिहार पुलिस सिपाही के, बिहार पुलिस का जो सिपाही का ट्रेनिंग होता है ना, वो बारह हजार तेरह हजार से ज्यादा जनसंख्या नहीं, मतलब ट्रेनिंग नहीं हो सकता है। ज्यादा से ज्यादा बिहार पुलिस करा सकती है तो पंद्रह हजार बिहार पुलिस को ट्रेनिंग करा सकती है एक बार में सिपाही को। तो देखिए, इसी के आवश्यकताओं के उपलब्धता के आधार पर, यानी कि ये जो भर्ती होगा ना, देखिए यहाँ पे बताया गया है आधारभूत प्रशिक्षण तथा अन्य आधारभूत नियुक्ति पर चरणबद्ध, यानी कि टुकड़े टुकड़े में किया जाएगा। यानी कि लगभग ये पचहत्तर हजार पोस्ट बहाल होने में अगले छह सात साल लग जाएँगे। यानी कि हो सकता है कि अगर आप बीस बाईस पच्चीस साल के हो गए हैं, मतलब बीस बाईस साल के हो गए हैं, तो आने वाले जो तीसरे चरण होंगे उसमें आप एस्पायर भी रहेंगे। तो इससे आप मतलब खुशी नहीं सोचिए कि पचहत्तर हज़ार होगा, इसमें तो पक्का नौकरी लगेगा। लेकिन हाँ, अगर आप मेहनत करते हैं, अगर आपकी मतलब एकदम से खूब मेहनत करते हैं तो आपकी जो पहले चरण में होगी उसी में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सर्वाधिक पैंतीस हज़ार सात सौ चौहत्तर सिपाही व सम, समकक्ष पद के बहाली होंगे, यानी कि पैंतीस हज़ार सात सौ चौहत्तर जो होंगे वो सिपाही होंगे। और देखिए एएसआई यानी कि दरोगा होंगे तेईस हज़ार छह सौ तिरपन, चालक सिपाही होंगे नवासी सौ सत्ताईस, डीएसपी के छह पदों पर सीधी नियुक्ति होनी है। इसके लिए बीपीएससी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती के अनुसार आदि भेजने की प्रक्रिया चल रही है। और इधर में देखिएगा तो इधर वही चीज लिखा हुआ है। तो देखिए अब इसका नोटिफिकेशन है ना, तो ये अखबार में ऐसे तो नोटिफिकेशन निकला नहीं होगा, अखबार में निकलने से पहले कुछ ना कुछ तो नोटिफिकेशन होगा। तो हम इसी नोटिफिकेशन को आपको दिखाते हैं कि पहले जो है ना गृह विभाग से नोटिस आया था। यहाँ पे देखिए इकतीस तीन यानी कि कल के डेट में गृह विभाग के द्वारा नोटिस आया था। अगर आप देखिएगा तो बिहार पुलिस मुख्यालय दिनांक इकतीस तीन दो हजार तेईस सबसे ऊपर। देखिए बिहार पुलिस के अंतर्गत नए स्वीकृत पदों के मतलब यहाँ आप देखिए कार्यरत बल एवं मतलब इसके जो बहाली होंगे वो कैसे कैसे किस तरह बहाली होंगे वहां पे बताया गया है। तो यहाँ पे अगर देखिए तो बढ़ती जनसंख्या के अनुरूप आवश्यक आधारित तो पैंतालीस हजार चार सौ सैंतालीस है। ई आर एस एस इसका मतलब होता है इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम, ये द्वितीय चरण है यानी कि उन्नीस हजार दो सौ अठासी। ई आर एस एस प्रथम चरण में होंगे अठहत्तर सौ आठ पोस्ट यानी कि इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम में। तो यहाँ पे देखिए पुलिस अवर निरीक्षक एवं समकक्ष के बीस हजार नौ सौ सैंतीस होंगे बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए, और ई आर एस एस के अठारह सौ उनतीस होंगे दूसरे चरण में, और आठ सौ सतासी होंगे ई आर एस एस के दरोगा होंगे। और सिपाही में यहाँ पे खंडित करके बताया गया है कि कितने पोस्ट पे कब कब बहाली लिए जाएंगे। तो अब सवाल आता है कि बिहार पुलिस का जो नोटिफिकेशन आएगा वो कब आएगा और कितनी पोस्ट पे आएगा। तो देखिए सबसे पहला जो नोटिफिकेशन आएगा ना वो आएगा ई आर एस एस यानी कि इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम, जो डायल एक सौ बारह जो बोल रहे हैं ना इसी पे आएगा, जिसमें अठहत्तर सौ आठ पोस्ट होंगे मात्र, और इसमें दरोगा भी होंगे, जिस दरोगा के आठ सौ सतासी होंगे, सिपाही के सैंतीस सौ बहत्तर होंगे, और यहाँ पे देखिए सिपाही चालक के एक हजार चौहत्तर होंगे, यानी कि सिपाही का मात्र पैंतीस सौ सतहत्तर सॉरी सैंतीस सौ बहत्तर पोस्ट है और दरोगा के आठ सौ सतासी है और सिपाही चालक एक सौ चौहत्तर है। तो देखिएगा अगर तो जो पहला नोटिफिकेशन है ना वो लगभग जून में आने की संभावना है, और बिहार पुलिस का पहला नोटिफिकेशन कब आएगा ये अभी कोई डिसाइड नहीं है, अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है। तो इसके बारे में अफवाह से बचें। जो बिहार पुलिस का वैकेंसी है ना वो कभी भी बिहार पुलिस एक साथ में पचहत्तर हजार बहाली नहीं करा सकती है, इतना गारंटी है, क्योंकि पचहत्तर हजार बहाली करके वो रोड पे तो छोड़ेगी नहीं ना, सबको ट्रेनिंग देना है, सबको मतलब रखना है, उतना उतना रहने का जगह होना चाहिए, ट्रेनिंग का जगह होना चाहिए। तो ये सबको देखते हुए अगर आप नोटिस में पढ़िएगा ना तो सबसे नीचे में ये बात लिखा होता है कि प्रशिक्षण के आधार पर या मतलब क्या बोलते हैं, प्रशिक्षण के जितना हम प्रशिक्षण करा सकते हैं या राज्य सरकार अपने अनुसार जो बहाली कराएगी। तो कभी आप ये मत सोचिए, ऐसे क्या है ना कि इधर मतलब टोले में, मोहल्ले में, गाँव में हल्ला है कि पचहत्तर हज़ार बिहार पुलिस का वैकेंसी आ रहा है, पचहत्तर हज़ार आ रहा है, लेकिन ऐसा बात नहीं है। तो I hope कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा YouTube channel form FILLUP की NOLEDGE। जय हिंद दोस्तों।